Hi friends, welcome to my kitchen. ये मैंने एक कप पानी में चावल भिगो के रखे हैं, धोकर भिगो के रखे हैं एक कप चावल। एक कप चावल को पानी में भिगो के रखें। ये मैंने लिया है 230 ग्राम 230 ग्राम बन 230 ग्राम गोभी। इसमें मसाले मैंने लिए हैं। 230 ग्राम गोभी है, एक छोटा चम्मच नमक है, एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च है, एक चौथाई छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच आमचूर पाउडर। तो हम गोभी में डालेंगे 230 ग्राम गोभी है, इसमें हम डालेंगे दो टेबल स्पून मैदा। मैदा डाल दें दो टेबल स्पून। अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर। तो ये मैंने डाला एक टेबल स्पून और अब मैं इसमें एक और डालूँगी। दो टेबल स्पून मैदा डालें, दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डालें। अब हम इसमें ये सारे प्लेट वाले मसाले डालेंगे, नमक, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, आमचूर पाउडर। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें, पहले मिला लें सारी चीज़ों को। फिर हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप पानी। एक चौथाई कप पानी पूरा जाएगा इसमें, तभी बैटर सही बनेगा और ये पूरा मैदा और कॉर्नफ्लोर गोभी के ऊपर चिपकना चाहिए। अच्छे से मिलाएँ। मैंने एक चौथाई कप पानी इस्तेमाल किया था और दो टेबल स्पून मैदा, दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर, एक छोटा चम्मच नमक, एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च, एक चौथाई छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच आमचूर पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर 230 ग्राम गोभी। तो गोभी के ऊपर देखिए अच्छे से कोटिंग हो गई है। आप चाहें तो कलर इस्तेमाल कर सकते हैं लाल रंग का। मैं कोई भी कलर इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। तेल पानी में डालेंगे 1.25 टीस्पून नमक और एक कप चावल जो हमने धो के रखे थे, भिगो के रखे थे, चावल इसमें पूरे डाल दें। सवा छोटा चम्मच नमक डाला है मैंने चावलों में पानी के लिए। अब हम गोभी को फ्राई करेंगे। तेल गरम होना चाहिए तभी गोभी डालें। वह अगर ठंडा तेल होगा तो गोभी नीचे जाके बैठ जाएगी और फिर चिपक जाएगी पैन में, सारी कोटिंग ख़राब हो जाएगी। तो इसको तेल में फ्राई करें golden brown. Medium to high flame पे गोल्डन ब्राउन फ्राई करें गोभी को। छः से सात मिनट लगेंगे इसे फ्राई होने में। छः से इस घड़ी को देखें, छः मिनट बाद इसे निकालें। मीडियम टू हाई फ्लेम पे छः मिनट पकाएँ और फिर छः मिनट के बाद इसको बाहर निकालें।
अब मैंने इसे दो बार फ्राई किया था। पहली दफ़ा फ्राई करने के बाद प्लेट में निकाल दिया। सेकंड टाइम री फ्राई किया था, तभी इसके ऊपर अच्छा कलर और ये और क्रिस्पी बने थे। तो ये मैं पहले निकाल रही हूँ। सेकंड टाइम री फ्राइंग मैंने दिखाई नहीं है, पर मैं बता रही हूँ मैंने दो दफ़ा फ्राई किया था। तो अब हम पहले दूसरा बैच फ्राई कर लेते हैं, उसके बाद सारी गोभी को ठंडा करेंगे और फिर दोबारा फ्राई करेंगे। तो ये गोभी के पीसेस डाल दें इसमें। प्रोसेस वही है, छः से सात minute medium to high flame पे फ्राई करना है। पहली दफ़ा जब आप फ्राई करेंगे ना तो थोड़ा थोड़ा गोभी में तेल होगा। जब आप दोबारा फ्राई करेंगे तो वो क्रिस्पी बन जाएगी लेयर और खाने में बहुत ज़बरदस्त मज़ा देगी। तो पहले हम इसे फ्राई होने देते हैं। एक छोटा चम्मच सुरखा। इसमें डालेंगे हम एक छोटा चम्मच स्वीट चिली सॉस। ये हम सॉसेस मिक्स करके रख लेते हैं साइड में, जो हमें बाद में डालनी है। एक तो अब हम इसमें डालेंगे डेढ़ छोटा चम्मच केचप, टोमेटो सॉस डेढ़ छोटा चम्मच। अब हम इसमें डालेंगे ग्रीन चिली सॉस, ये भी डेढ़ छोटा चम्मच ग्रीन चिली सॉस। सारी सॉसेस को मिला लें, मिक्स कर लें। तो ये देखें ये फ्राई हो गई हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। तो निकालने के बाद पूरी गोभी को दोबारा हाई फ्लेम पे एक मिनट तक फ्राई कर लें। इससे क्या होगा, अच्छा कलर आ जाएगा और ये क्रिस्पी बन जाएगी। रीफ्राई के बाद सिर्फ दो टेबल स्पून तेल रखें कढ़ाई में। एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालें और एक हरी मिर्च डालें। अदरक लहसुन के पेस्ट और हरी मिर्च को पकने दें तेल में। चावल उबल गए हैं, नाइन्टी परसेंटेज पक गए हैं, ये देखें, और खिले खिले हैं। इन्हें हम छान लेते हैं चावलों को। चावलों को छान लें और साइड पे रखें, थोड़ा ठंडा करें इन्हें। तो इसे हम साइड में रख देते हैं चावलों को। तो चावल हमारे तैयार हैं, खिले खिले ज़बरदस्त। मैंने लिया है दो टेबल स्पून कद्दूकश की हुई प्याज और गाजर है आधा कप कद्दूकश की हुई और एक चौथाई कप है फ्रोज़न मटर, हरा मटर ग्रीन पीस है, one frozen green peas, one by four cup grated carrot half cup, two tablespoon grated onion. प्याज है, गाजर है और मटर है। प्याज दो टेबल स्पून कद्दूकश की हुई, आधा कप गाजर। तो ये देखें सॉसेस पूरी को मैंने मिक्स कर लिया। हम सब्जियों में डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच नमक। नमक सिर्फ एक चौथाई छोटा चम्मच ही डालें क्योंकि सॉसेस में नमक रहता है तो ओवर साल्टी हो जाएंगी। तो ये मैंने सॉसेस सारी सब्जियों को दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पे भून लें ताकि ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाएं। मैं सोया सॉस डालना भूल गई तो इसमें डाल देते हैं एक छोटा चम्मच सोया सॉस।
सोया सॉस को मिला लें पूरी सॉसेस के साथ। तो हमारी सॉसेस पूरी रेडी हैं। सब्ज़ियाँ देख लेते हैं कहाँ तक पकी। सब्ज़ियाँ भी पक गई हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे ये पूरी सॉसेस। सॉसेस पूरी डाल दें। पहले मैंने थोड़ी डाली, मिला लिया ऐसे। हाई फ्लेम ही रखें, फ्लेम को कम ना करें। तो ये मैंने पूरी सॉसेस इसमें डाल दी। तो ये हमारा सब्जियों का मिक्सचर तैयार है। हमारे पकोड़े भी तैयार हैं, चावल भी तैयार हैं। बस अब हमें मिक्सिंग करनी है। तो इसमें चावल डाल दें। मुझे ये ज़्यादा लग रहे हैं तो मैं थोड़े साइड कर लेती हूँ। तो चावलों को सब्जियों के साथ मिला लें, मिक्स कर लें। हाई फ्लेम पे मिक्सिंग करें। टॉस कर सकते हैं तो टॉस करें, वरना हल्के हाथों से मिलाएँ ताकि चावल टूटे नहीं। खिले खिले चावल होने चाहिए। ओवर मिक्सिंग ना करें। अब हम इसमें डालेंगे गोभी के पकोड़े जो हमने फ्राई करके रखे थे। आप चाहें तो गोभी के पकोड़े लास्ट में डालें या फिर अभी डाल दें, जैसे आपको ठीक लगे। लास्ट में डालेंगे तो थोड़ा और क्रिस्पी रहेगा और अगर अभी डालेंगे तो हो सकता है थोड़ा थोड़ा ये सॉफ्ट होगा, पर फिर भी खाने में क्रंच मेंटेन रहता है। तो वो आपके ऊपर डिपेंड है, आप अंदर डालें या बाहर डालें। तो गोभी के पकौड़ों को अब हम इसे ढक देंगे और पाँच मिनट लो गैस पे दम देंगे इसको। ढक दें इसे, पाँच मिनट लो गैस पे दम दें। फिर ज़बरदस्त हमारी gobhi manchurian biryani बनकर तैयार है। अब हम इसे निकालते हैं और सर्व करें इसे प्लेट में। बिल्कुल ज़बरदस्त हमारी वेज gobhi manchurian biryani बनकर तैयार है। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button, घंटे के बटन को ज़रूर दबाएँ। Thank you for watching. Your views matters a lot. Press bell icon button. अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो के नीचे लाइक के बटन को क्लिक करें। Thank you for watching.